सर्वेभ्यो नमो नमः। अद्य वयं कक्षा-अष्टम्याः त्रयोदशः पाठः हॉकी ऐन्द्रजालिकः ध्यानचन्दः एतं पाठं पठामः। आज हम कक्षा आठवीं के तेरहवां पाठ हॉकी ऐन्द्रजालिक ध्यानचंद इनके बारे में कुछ जानने का प्रयास करते हैं। हॉकी, हॉकी शब्द का अर्थ हॉकी खेल, ऐन्द्रजालिका शब्द का अर्थ होता है जादूगर, ध्यानचंद ध्यानचंद जी। आज इनके बारे में, इनकी जीवनी को समझने का, कुछ घटनाओं को जानने का प्रयास करते हैं इस पाठ के माध्यम से। ध्यानचंदस्य जन्म अगस्त मासस्य नवविंशतिः दिनाङ्के एकसहस्रनवशतं पञ्च तमे वर्षे इलाहाबाद नगरे एकस्मिन् क्षत्रियपरिवारे अभवत्। ध्यानचंद जी का जन्म अगस्त महीने के उनतीसवीं दिनांक के और 1905वें वर्ष में इलाहाबाद नगर में एक क्षत्रिय परिवार में हुआ। तस्य मूल नाम ध्यान सिंहः आसीत् और उनका मूल नाम ध्यान सिंह था। तस्य पिता सोमेश्वर दत्त सिंहः अपि हॉकी क्रीडायाः क्रीडकः आसीत् और उनके पिताजी का नाम सोमेश्वर दत्त सिंह और वे भी हॉकी खेल के खिलाड़ी थे। ध्यानचंदः षष्ठी कक्षापर्यन्तमेव अध्ययनं कृतवान् और ध्यानचंद जी केवल छठी कक्षा तक ही अध्ययन किया। पंचदशवर्षीयः एव हॉकी क्रीडां प्रारब्धवान्। जब वो पंद्रह वर्ष के थे तब ही वे हॉकी खेलना प्रारंभ किया। सः क्रीडायां कुशलतां प्राप्य द्वाविंशति उत्तर नवदशशततमे वर्षे भारतीयसेनायां सैनिकः अभवत् और वो उस खेल में कुशलता को प्राप्त कर, माने उस खेल को बहुत अच्छी प्रकार से सीख कर 1922वें वर्ष में वे भारतीय सेना, उस समय की जो सेना थी उसमें सैनिक के रूप में अपना काम प्रारंभ किया। सः हॉकी क्रीडायाः सर्वोत्तमः क्रीडकः आसीत् और वे हॉकी खेल के सबसे उत्तम खिलाड़ी थे। तस्मिन् विलक्षणं क्रीडाकौशलम् आसीत् और उनमें अद्भुत क्रीड़ा कौशल था। अत एव सः विश्वस्य श्रेष्ठः हॉकी क्रीडकः अभवत् और इसी कारण से वे संपूर्ण विश्व के श्रेष्ठ खिलाड़ी बने, हॉकी खिलाड़ी बने। सः भारतीय हॉकी दले सेंटर फॉरवर्ड रूपेण क्रीडति स्म और वे भारतीय जो हॉकी टीम था उसमें सेंटर फॉरवर्ड के रूप में खेला करते थे।
अष्टाविंशति उत्तर नवदशशततमे वर्षे भारतीय हॉकी दले ओलम्पिक् स्पर्धायां स्थानं गृहीत्वा शोभनं प्रदर्शनं कृतवान् तथा भारतदेशं हॉकी क्रीडायां विश्वविजयी कृतवान्। और वो उन्नीस सौ अट्ठाईसवें वर्ष में जो भारतीय हॉकी टीम थी वो ओलंपिक में स्थान प्राप्त करके बहुत अच्छा प्रदर्शन किया और भारत देश उस हॉकी खेल में, उस ओलंपिक खेल में विश्व विजयी बना। तदनन्तरं सः हॉकी क्रीडायाः ऐन्द्रजालिकः इति नाम्ना प्रसिद्धः अभवत् और उसी के बाद से वे हॉकी के ऐन्द्रजालिक शब्द का अर्थ होता है जादूगर, उस हॉकी खेल के जादूगर के नाम से प्रसिद्ध हुए। तदनन्तरं सः हॉकी क्रीड़ा तो फिर आगे तो उसी समय से वे हॉकी खेल के जादूगर कहलाने लगे। और षट्पञ्चाशत् उत्तर नवदशशततमे वर्षे भारतसर्वकारेण पद्मभूषणेन सम्मानितः अभवत्। और उन्नीस सौ छप्पनवें वर्ष में भारत सरकार के द्वारा पद्मभूषण सम्मान से सम्मानित किया गया, जो भारत सर्वा सर्व भारत सरकार के द्वारा दिया जाने वाला श्रेष्ठ पुरस्कारों में से एक है। पंचदश अगस्त षट्त्रिंशत् उत्तर नवदशशततमे वर्षे ओलम्पिक् क्रीडायां भारतदेशः जर्मन् देशम् अष्ट एकम् अन्तरेण पराजितवान्। पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ छत्तीस छत्तीस को ओलंपिक क्रीड़ा में भारत देश ने जर्मन को आठ एक से हराया। तदा जर्मन शासकः हिटलर ध्यानचन्दस्य क्रीडां दृष्ट्वा कथयति, भवान् जर्मन सेनायाम् उच्चपदे प्रतिष्ठितः भवतु इति मम इच्छा। तो उनके खेल को देखकर उस समय के जो जर्मन के शासक हिटलर ध्यानचंद जी के खेल को देखकर बड़े प्रभावित हुए और उन्होंने कहा, आप जर्मन के सेना में उच्च पद पर प्रतिष्ठित हो जाएँ, यह मेरी इच्छा है। देशभक्तः ध्यानचन्दः तं प्रतिवदति, मम भारतदेशः एव मम कृते सर्वोपरि अस्ति। तो उस समय देशभक्त, जिनको अपने देश से प्रेम, ऐसे ध्यानचंद जी उनसे कहते हैं कि मेरा भारत देश ही मेरे लिए सर्वोपरि सबसे श्रेष्ठ है और मेरा सबसे ध्यान उस देश पर ही है और मुझे अपने देश पर गर्व है, ऐसा वे कहते हैं। अतः अहं भारतदेशे एव निवसामि, इसलिए मैं अपना देश भारत में ही रहता हूँ। एवंच भारतस्य कृते एव क्रीडिष्यामि और मैं भारत देश के लिए ही खेलूँगा।
ध्यानचन्द् महोदयस्य स्मृतौ भारतदेशे प्रतिवर्षं ध्यानचन्दः ट्रोफ़ि स्पर्धा आयोजिता भवति। और ध्यानचंद महोदय जी के स्मृति में भारत देश में प्रतिवर्ष ध्यानचंद ट्रॉफी स्पर्धा का आयोजन होता है। तत्र देशविदेशस्य प्रसिद्धाः हॉकी क्रीडकाः क्रीडन्ति और उस प्रतियोगिता में देश विदेश के जो प्रसिद्ध हॉकी खिलाड़ी हैं वो खेलते हैं। तस्य जन्मदिनं राष्ट्रीय खेल दिवस इति नाम्ना प्रतिवर्षं सर्वे आचरन्ति और उन्हीं के जन्मदिन को हम भारत देश में राष्ट्रीय खेल दिवस के रूप में मनाया जाता है। तस्य निधनं त्रयः दिसम्बर् नवसप्ततिः उत्तरनवदशशततमे वर्षे दिल्लीनगरे अभवत् और उनका निधन तीन दिसंबर उन्नीस सौ उन्यासी में वर्ष में दिल्ली नगर में हुआ। ध्यानचन्दस्य देशभक्तिः अस्माभिः अनुकरणीया अस्ति। और ध्यानचंद जी की जो देशभक्ति की जो भावना थी उनके अंदर, उसको हमें भी अनुकरण करना चाहिए, हमारे द्वारा अनुकरणीय है, अपने जीवन में उतारने योग्य है। सः कथयति स्म यत् वयं देशाय किं यच्छामः इति चिन्तनीयं, न तु देशः अस्मभ्यं किं प्रयच्छति इति। वे हमेशा कहा करते थे, हमने देश के लिए क्या दिया यह हमें सोचना चाहिए, ना कि देश ने हमें क्या दिया। तो उनकी इस दे, देशभक्ति की जो भावना थी वह अवश्य ही हमें अपने जीवन में उतारना चाहिए। यदि वे चाहते तो हिटलर के कहने पर वो वहाँ पर रह सकते थे, एक सेना के उच्च अधिकारी बन सकते थे, परंतु उनके अंदर जो देश के प्रति जो प्रेम भावना थी उनसे रहा नहीं गया और उन्होंने उनके समक्ष कहा कि मेरे लिए सर्वोपरि मेरा देश ही है। तो इसलिए हमें भी अपने देश के प्रति प्रेम भावना जगाना चाहिए और दूसरों को प्रेरित भी करना चाहिए, दूसरों को समझाना भी चाहिए, क्योंकि देश रहेगा तो।